Well hi guys, कैसे हैं आप सभी लोग। होप सो आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। गाइस मेरा नाम है ऐश्वर्या एंड आप देख रहे हैं AISHU's CORNER. गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा सिंपल टिप्स शेयर करने वाली हूँ। अगर आप लोगों के फेस पर बहुत ज़्यादा pimples हो जाते हैं, अगर आपकी जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आम बात हो जाती है हमारे फेस पर pimples होना। तो आज मैं आप लोग के साथ बहुत सिंपल सिंपल टिप्स शेयर करने वाली हूँ, जिन टिप्स को फॉलो करने के बाद आपके जो pimples हैं वो बढ़ना बंद हो जाएंगे। एज वेल एज मैं एक होम रेमेडी भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। एक रेमेडी या फिर एक ऐसा कह सकती हूँ कि एक प्रोडक्ट ऐसा शेयर करूँगी कि अगर आप अपने फेस पर उस प्रोडक्ट को अप्लाई कर लेते हैं तो जितने भी आपके pimples हैं वो कम होने लग जाएंगे एंड रिजल्ट्स ओनली आपको 7 दिन में देखने को मिल जाएंगे एंड आप मुझे thank you बोल करके ज़रूर जाएंगे। तो गाइज़ पहली टिप यही है कि अगर आप लोग की स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा ऑयली खाना ना खाएँ। ऑयली खाने से मतलब है सिर्फ जो फ्राइड फूड रहता है सिर्फ वही नहीं, आप सब्जियों में भी कोशिश करें कम से कम ऑयल अपने खाने में इंक्लूड करें। इसके अलावा आपको अपने खाने में सलाद ज़रूर इंक्लूड करना है। सलाद हमारे जो स्किन को हाइड्रेट करने का काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करता है। आप लोगों को अपने डाइट में सलाद को ज़रूर इंक्लूड करना है। सलाद में आप कुछ भी ले सकते हैं, खीरा, टमाटर, प्याज, जो आपको पसंद हो आप वो ले सकते हैं, लेकिन सलाद अपने खाने में ज़रूर इंक्लूड करें। इसके अलावा गाइज़ अपने फेस को दिन में 3 से 4 बार ज़रूर धो लिया करें। गाइज़ फेस वॉश करते रहने से होता यह है कि हमारे जो फेस पर जो एक्स्ट्रा ऑयल डेवलप हो जाता है वो साफ़ होता रहता है, तो जो pimples होते हैं वो डेवलप ही नहीं हो पाते। तो गाइज़ अगर pimples डेवलप ही नहीं हो पाएंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। अगर आप लोगों के pimples हो रहे हैं तो और ज़्यादा डेवलप तो होना बिल्कुल भी बंद हो जाएंगे एंड इनफैक्ट जो pimples आपको ऑलरेडी हो चुके हैं वो भी कम होने लग जाएंगे अगर आप अपना फेस को वॉश करते हैं दिन में 3 से 4 बार। तो इसके अलावा गाइस जब किसी को pimples हो जाते हैं तो pimples होने के बाद वो क्या होता है, वहाँ पर एक को फुंसी सी होती है, बड़ी होती है, बड़ी होती है, then फिर लास्ट में उस फुंसी के अंदर से पस निकलने लग जाता है, वाइट कलर का एक लिक्विड निकलता है। तो हमें क्या करना है, हमें उस पस को अपने स्किन के और किसी पार्ट पर अप्लाई नहीं होने देना, उसको साफ़ कर देना है। एंड हमें कोशिश करना है कि हम अपने हाथों से उन pimples को फोड़ें ना, क्योंकि अगर हम फोड़ लेते हैं, मान लिया कि मैंने यहाँ से फोड़ लिया एंड मैंने दूसरी जगह हाथ लगा दिया तो दूसरी जगह भी पिंपल होने के जो चांसेस हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो कोशिश करें कि आप जो पिंपल हो रहे हैं उसको छुएं ही नहीं। तो गाइस जब छुएंगे ही नहीं तो पस जो है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। इसके अलावा आप लोगों को नाइट केयर रूटीन ज़रूर करना है। नाइट केयर रूटीन से मतलब है गाइस जब हम दिन में कोई सी भी क्रीम अप्लाई करते हैं एंड बाहर जाते हैं तो गाइस बाहर कितना ज़्यादा डर्ट एंड पॉल्यूशन रहता है, तो जो क्रीम हम अपने फेस पर अप्लाई कर रहे हैं वो हमारी स्किन को अच्छी तरीके से लग नहीं पाती है। उस क्रीम के ऊपर जा कर के बहुत सारे मिट्टी, धूल, प्रदूषण जाके चिपक जाता है। तो गाइस आप लोग कोशिश करें कि जो भी आप क्रीम अप्लाई करते हैं नाइट में अपने फेस को वॉश करने के बाद कोई भी जो आप लोग को पसंद हो वो क्रीम अप्लाई करें, वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी अगर आप रात को अप्लाई करके सोते हैं तो। Now guys, इसके अलावा एक रेमेडी में मैं आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ। अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा pimples हो रहे हैं तो आप जब नाइट में अपना फेस को वॉश करते हैं तो कोशिश करें as a moisturiser aloe vera gel he use करें। एलोवेरा जेल आप ताज़ा अपने पेड़ का जो प्लांट का रहता है वो ले सकते हैं। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो मैं अपने चैनल पर बहुत सारे एलोवेरा जेल्स शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो जा कर के देख लीजिए कौन सा एलोवेरा जेल सस्ता है, सबसे बेस्ट हो सकता है। सब कुछ मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो जा कर के ज़रूर देख लीजिए। फिलहाल गाइज मैं आप लोगों को वाओ का एलोवेरा जेल बता रही हूँ। अगर आप वाओ का एलोवेरा जेल लगाना चाहें तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से काम करता है। आपको 1 से 2 मटर के दाने जितना एलोवेरा जेल लेना है एंड अपने फेस पर अच्छी तरीके से मसाज कर लेना है जब तक ये अच्छी तरीके से हमारी स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। जैसे ये एब्जॉर्ब हो जाता है तो आप सो सकते हैं एंड सुबह आप देखेंगे कि वाकई में आपके जो pimples हैं वो कम होने लग गए हैं। एंड गाइज इसके अलावा एक और चीज़ जो आप लोगों को ध्यान रखना है, आप लोगों ने देखा होगा कि जब किसी को कोई एक जगह पिंपल हो रहा है, जब वो पिंपल ठीक हो जाता है, पिंपल ठीक होने के बाद वहाँ उस जगह पर एक ब्लैक कलर का स्पॉट हो जाता है। तो गाइज वो स्पॉट आखिर होता क्यों है? जब भी कोई पिंपल डायरेक्ट सनलाइट की कॉन्टैक्ट में आता है तो उस पिंपल की जगह एक ब्लैक मार्क छोड़ करके चला जाता है। तो गाइज इस ब्लैक मार्क से बचने के लिए आप लोगों को क्या करना है, एक उस पिंपल के ऊपर जब भी आप बाहर निकलो आप अपनी उंगली में थोड़ा सा सनस्क्रीन लेकर के उस पिंपल के ऊपर अच्छी तरीके से अप्लाई कर लीजिए। अपने फेस पर भी आपको अप्लाई करना ही करना है, लेकिन उस पिंपल को स्पेशली पूरी तरह से आप लोगों को कवर करना होता है। अगर आप उस पिंपल को पूरी तरह से सनस्क्रीन से कवर कर देते हैं तो आप लोगों को जो पिंपल है उसकी जगह ब्लैक स्पॉट नहीं होगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ गाइज़ कि जो मेरे बताए हुए तरीके हैं वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे होंगे। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो या फिर मेरी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आपका एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। एंड साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। एंड मेरी वीडियो को अपने सारे सगे संबंधियों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि जो मेरी वीडियो है वो उन लोगों की भी हेल्प कर पाए जो वाकई में pimples की प्रॉब्लम से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो आप मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं एंड अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जा करके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। एंड अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं एंड अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जाकर के मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लीजिए। चलिए गाइस मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।